हेलो डियर स्टूडेंट्स, इसमें हम डाटाबेस Microsoft Access 2010 के बारे में इंट्रोडक्शन करेंगे कि ये क्या होता है। तो बच्चों, Microsoft Access जो होता है वो सबसे ज़्यादा प्रचलित आरडीबीएमएस है। आरडीबीएमएस मतलब रेशनल डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, जो कि हमारे डाटा को मैनिपुलेट करने के लिए और ऑर्गेनाइज करने के लिए काम में आता है। इसमें हम डाटा को टेबल्स की फॉर्म में रख सकते हैं और ये हमारे एक या एक से ज़्यादा टेबल्स को आपस में रिलेट करने के लिए भी यूज़ में आता है। तो बहुत सारे Microsoft Access जो ऐसा डाटाबेस प्रोग्राम है जिसमें हम सभी तरह की जानकारी को टेबल्स, क्वेरीज, फॉर्म्स और रिपोर्ट्स की फॉर्म में सेव कर सकते हैं। तो अब हम डाटाबेस की डेफिनेशन और आरडीबीएमएस डाटाबेस के बारे में समझेंगे। डाटाबेस रिलेटेड टेबल्स के कलेक्शन को बताता है जिसमें कि हमारी फाइल्स और डाटा ऑर्गेनाइज होता है। तो मैं डाटाबेस मेंटेन करने के कुछ फ़ायदे होते हैं, जैसे कि रिडंडेंसी में रिडक्शन कमी आती है, हमारा हम डाटा को इजीली रिट्रीव ले सकते हैं, वापस डाटा को शेयर कर सकते हैं और हमारा डाटा सिक्योर होता है, सेफ रहता है और हम डाटा को इजीली उसमें चेंजिंग कर सकते हैं, मैनिपुलेट कर सकते हैं। तो अब हम आरडीबीएमएस यानी कि रिलेशनल डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है, ये हमारे डाटा का एक कलेक्शन है जो कि टेबल्स की फॉर्म में होता है। इसमें ये सबसे पहले ये concept E F Codd I I B M में 1970 में दिया गया था। तो इसमें क्या होता है, बहुत सारी टेबल्स होती हैं जिसमें हमारा डाटा पहले से ही डिफाइंड कैटेगरी में सेव होता है। टेबल्स क्या होती है कि जिसमें, जिसे हम कभी-कभी रिलेशन भी बोलते हैं। इसमें अलग-अलग डाटा की कैटेगरी होती है जिन्हें कॉलम्स में लिखते हैं और इसमें हर एक टाइप, अलग टाइप के डाटा को, पर्टिकुलर डाटा को हम उसमें सेव करते हैं जो कि कॉलम्स की फॉर्म में कैटेगराइज होता है। जैसे कि हमारी टेलीफोन डायरेक्टरी होती है, इसमें हमारे नाम, एड्रेस, फ़ोन नंबर्स होते हैं बहुत सारे लोगों के। तो R D B M S software जो होता है वो ही हमें ये सब के बारे में उसको मैनेज, ऑर्गेनाइज करना बताता है कंप्यूटर में। तो ये Oracle, M S Access, Fox Pro, ये कुछ popular R D B M S हैं। अब हम डाटाबेस के ऑब्जेक्ट्स के बारे में पढ़ते हैं। डाटाबेस में एक सिंगल फाइल में हमारा पूरा डाटा चीज़ें स्टोर होती हैं। तो सबसे पहले आ, कुछ जो मेन ऑब्जेक्ट्स हैं डाटाबेस के, जो सबसे पहले टेबल। टेबल में क्या होता है, जो हमारा रियल डाटा होता है वो इसमें सेव होता है रोज़ में, जिसको कि हम रिकॉर्ड्स बोलते हैं, और कॉलम्स में जो डाटा सेव होता है उसे हम फील्ड बोलते हैं। इसके बाद क्वेरी होती है। क्वेरी में जनरली हम डाटाबेस के बहुत सारे ग्रुप्स रिकॉर्ड रख या रिकॉर्ड्स को रखते हैं। जैसे कि उसमें हम फाइंड कर सकते हैं, कुछ कुछ कंडीशन देनी पड़ती है, जैसे get the record of patient number. तो इसमें हम कंडीशन दे के किसी भी चीज़ की जानकारी जो रिकॉर्ड हमने रखा हुआ है उस डाटाबेस में उसको फाइंड कर सकते हैं। इसके बाद फॉर्म होता है। ये एक ब्लैंक शीट के भरने के जैसा है, जिसमें कि हम हाथ से कुछ डाटा भरते हैं, जैसे कि बिजली का कनेक्शन को हम किसी दूसरी टेबल से अटैच कर देते हैं, जिसमें कि हमारा डाटा उसमें रख सकते हैं। इसके बाद रिपोर्ट्स होती है। रिपोर्ट में क्या होता है कि ये एक आसान तरीका होता है रिपोर्ट डिज़ाइन करने का। इसमें इन रिपोर्ट को हम प्रिंट आउट भी ले सकते हैं, जो हम स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसके बाद हम Microsoft Access के बारे में पढ़ते हैं। Microsoft Access जो है बच्चों, वो एक माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का एक पार्ट है। इसमें कि ये बड़े-बड़े और छोटे हर एक बिजनेस में, ऑर्गेनाइजेशन में और घर में यूज़ किया जाता है डाटा को मैनिपुलेट करने के लिए। तो एम एस एक्सेस में जो डाटा है वो टेबल्स की फॉर्म में अरेंज होता है और टेबल्स जो है उसको हम जो जानकारी एक टेबल में होती है उसे हम वैल्यू बोलते हैं और वैल्यू को हम कॉलम और रो के इंटरसेक्शन कटिंग पॉइंट पर डिफाइन करते हैं। तो अब हम Microsoft Access 2010 को स्टार्ट कैसे करते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले स्टार्ट बटन को क्लिक करके ऑल प्रोग्राम को सेलेक्ट करके हम एम एस ऑफिस और फिर एम एस ऑफिस एक्सेस 2010 को क्लिक करते हैं। उसके बाद हमारा Microsoft Access 2010 का स्क्रीन हमें दिखाई देता है और उसके बाद हम अपना नया डाटाबेस खोल सकते हैं या हमारा जो पहले से डाटाबेस है उसको हम ओपन कर सकते हैं। तो अब हम किस तरह से डाटाबेस क्रिएट करते हैं एम एस एक्सेस में, तो उसके लिए हमें, हमें सारे जो भी हमारे उसका पर्पज़ है हमारे डाटाबेस बनाने का, यूज़ है, डाटा है, क्वेरीज है, वो सब एकदम क्लियर होना चाहिए। उसके लिए हमें एक बैंक ब्लैंक डाटाबेस क्रिएट करना है और उसके बाद एक टेम्पलेट बनाना है और उसके बाद डाटा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ऑनलाइन से अपने डाटाबेस को डाउनलोड करना है। तो डाटाबेस बनाने के लिए टेम्पलेट के थ्रू हम कैसे करते हैं, तो टेम्पलेट क्या होती है कि ये रेडीमेड डाटाबेस है जिसमें कि already table, query, form, reports आदि सब होते हैं अलग-अलग काम के लिए। तो बहुत सारी टेम्पलेट्स होती हैं जो कि जिन्हें अलग-अलग आइकन से हम खोल सकते हैं M S office Access page से। उसके बाद हम किस तरह से माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेस को स्टार्ट करते हैं, तो उसके लिए एक पेज पर बहुत सारी टेम्पलेट होती हैं, उनमें से हम जो टेम्पलेट को डाउनलोड कर सकते हैं और फिर कुछ टेम्पलेट को यूज़ करके आ, कुछ स्टेप्स को फॉलो करके उसको क्रिएट कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले हमें लेफ़्ट पेन में जो टेम्पलेट कैटेगरी होती है उसमें से लोकल टेम्पलेट को क्लिक कर क्लिक करना है और उसके बाद मिडिल पेन में से जो भी हमारा रिक्वायर्ड डाटाबेस है उसको सेलेक्ट करके हम उसको फाइल नेम बॉक्स में से अपना नाम दे करके उसको क्रिएट बटन को क्लिक कर सकते हैं। तो इससे हमारा डाटाबेस का एक क्रिएट हो जाएगा और हमारी फाइल जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट खुल जाएगी। उसके बाद ब्लैंक टेम्पलेट किस तरह से क्रिएट की जाती है Microsoft Access 2010 में, उसके लिए कुछ स्टेप्स होते हैं। जैसे हमें getting started with Microsoft Access page में से ब्लैंक डाटाबेस को क्लिक करना है और उसके बाद हम फ़ाइल नेम बॉक्स में से अपना डिज़ायर्ड नाम उसमें लिख सकते हैं और फिर क्रिएट करके हम उसको क्लिक कर सकते हैं। तो इससे हमारी ब्लैंक डाटाबेस की फ़ाइल खुल जाएगी। उसके बाद टेबल कैसे क्रिएट की जाती है? टेबल ग्रुप में से जो हमारा क्रिएट टूल टैब का टूल है उसको हम क्लिक करते हैं तो उसमें हम एक नई टेबल को ऐड कर सकते हैं करंट डाटाबेस से। तो उसके लिए हमें फिर उसके बाद यूजिंग डाटा शीट व्यू या यूजिंग डिज़ाइन व्यू दोनों में से हम किसी भी ऑप्शन से अपनी टेबल को क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद टेबल कैसे क्रिएट करना है डाटा शीट व्यू में से, उसके लिए हमें सबसे पहले डाटाबेस क्रिएट करने के बाद रिबन में से क्रिएट टैब को क्लिक करना है और उसमें से टेबल ग्रुप में से टेबल को क्लिक करके एम एस एक्सेस में से टेबल क्रिएट कर सकते हैं और ऐड न्यू फील्ड करके हम उसमें से कॉलम को क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद टैब की को प्रेस करके हम उसमें कॉलम में डाटा एंटर कर सकते हैं और एक नए टेबल के नए फील्ड को ऐड कर सकते हैं। और फिर हम क्विक एक्सेस टूल बार में से सेव बटन को क्लिक करके अपनी टेबल को सेव कर सकते हैं और सेव एज डायलॉग बॉक्स में हम उसको अलग से नाम देकर ओके को क्लिक करके हम अपने उस फाइल को, टेबल को नए नाम से सेव कर सकते हैं। अब हम किस टेबल को किस तरह से देखते हैं, अगर हमारी कोई फ़ाइल सेव है और उसको हमें देखना है तो सिंपली उस पर लेफ़्ट पेन में जाकर डबल क्लिक करके हम अपनी फ़ाइल को देख सकते हैं। उसके बाद टेबल स्ट्रक्चर, टेबल स्ट्रक्चर क्या होता है, ये जो हमने टेबल बनाई है उसको, उसका एक इंडिकेशन होता है। इसमें टेबल की नाम, साइज और अलग-अलग तरह के फील्ड के बारे में डिटेल्स होती है। इसके बाद हम टेक्स्ट फील्ड के बारे में पढ़ते हैं। टेक्स्ट फील्ड क्या होता है, इसमें बहुत सारे लेटर्स, नंबर्स और सिंबल होते हैं। इसमें सिर्फ हम टेक्स्ट में ही नंबर को टाइप, टेक्स्ट फील्ड में ही टाइप कर सकते हैं, उसमें कोई नंबर्स एक्सेप्टेड नहीं होता, कोई कैलकुलेशन हम उसमें नहीं कर सकते। तो Pooja M X fifty four Q W two five nine nine X Z, ये कुछ मेनली टेक्स्ट फील्ड हैं। इसके बाद न्यूमेरिक फील्ड होते हैं जिसमें मेनली नंबर्स होते हैं, इसमें कोई भी अल्फ़ाबेट या करेक्टर टाइप नहीं कह सकते हम। इसके एग्जाम्पल हैं three four six nine five seven zero four two, ये कुछ न्यूमेरिक फील्ड्स हैं। इसके बाद करेंसी फील्ड्स होते हैं जिसमें हम कुछ सिंबल्स होते हैं अलग-अलग करेंसी के, डेसिमल के, कॉमा के, उसमें हम वो टाइप कर सकते हैं। इसके बाद डेट टाइम फील्ड होता है, इसमें हम सिर्फ डेट और टाइम ही एंटर कर सकते हैं, जैसे कि जी dates five six two thousand twelve. इसके बाद मेमो फील्ड होता है, ये इसमें हम लंबा टेक्स्ट रख सकते हैं जिसमें बहुत अलग-अलग तरह का डाटा इंक्लूड होता है। इसके बाद लॉजिकल फील्ड होता है जिसमें हम अलग-अलग तरह के करेक्टर जैसे यस, नो, ट्रू, फॉल्स, ये सब, यस के लिए वाई, नो के लिए एन, ये सब स्टोर कर सकते हैं। तो इसके बाद हम देखते हैं कि हम डिज़ाइन व्यू को यूज़ करके टेबल किस तरह से क्रिएट करते हैं। तो टेबल स्ट्रक्चर सबसे पहले बनाया जाता है डिज़ाइन व्यू में से। उसके लिए हमें कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ते हैं, जैसे रिबन में से क्रिएट टैब को क्लिक करके टेबल ग्रुप में से टेबल डिज़ाइन को क्लिक करना है तो नए टेबल डिज़ाइन का व्यू हमारे सामने खुल जाता है। उसके बाद फील्ड नेम कॉलम में से हम अपने फील्ड का नाम नाम टाइप कर सकते हैं और हम फिर टैब की को मूव करके डाटा टाइप कॉलम पर ले जा सकते हैं। तो हमारे एरो में डाटा टाइप कॉलम में एक लिस्ट आ जाती है, फिर हम एरो से डाउन करके उसमें से अपने डाटा टाइप को क्लिक चूज़ कर सकते हैं और उसमें फिर टैब को मूव करके हम अपने डिस्क्रिप्शन कॉलम में से अपना डिस्क्रिप्शन टाइप करके उसको प्रेस कर सकते हैं टैब की को। और उसके बाद फिर save button, quick access tool bar में से सेव बटन को क्लिक करके अपनी फ़ाइल को, टेबल को सेव कर सकते हैं और उसको डायलॉग बॉक्स में से सेव एज करके उसका नाम लिख करके ओके प्रेस कर देते हैं, जिससे हमारा फ़ाइल टेबल सेव हो जाता है। इसके बाद हम पढ़ते हैं प्राइमरी की के बारे में। प्राइमरी की जो होती है वो एक टेबल को दूसरी टेबल से रिलेट करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो टेबल में कम से कम एक फील्ड होता है जिसकी एक यूनिक वैल्यू होती है अलग एक रिकॉर्ड के लिए। जैसे कि किसी होटल के डाटाबेस में नाम गेस्ट के सेम हो सकते हैं, लेकिन रूम नंबर एक प्राइमरी की होती है जो कि अलग अलग ही हो सक होता है। इसके बाद स्विचिंग व्यूज़ पढ़ते हैं। स्विचिंग व्यूज़ में क्या होता है, हम किसी डाटा को अलग अलग व्यूज़ प्रोवाइड करता है ये ऑप्शन। तो इसमें एक व्यू जो होता है वो दूसरे से बिल्कुल के लिए बिल्कुल आसान होता है। तो इसके लिए चार व्यू होते हैं इसमें किसी टेबल में काम करने के लिए, जैसे data sheet view, pivot table view, pivot chart view और डिज़ाइन व्यू। तो इनमें डाटा शीट व्यू और इसको हम स्प्रेडशीट व्यू भी बोलते हैं और डिज़ाइन व्यू, ये दो ज़्यादा सुटेबल हैं। तो सबसे पहले हम डाटा शीट व्यू के बारे में पढ़ते हैं। इसमें हमें जो फॉर्मेट होता है वो उसमें रोज़ और कॉलम्स होते हैं जो कि हमें इजीली डाटा को एंटर करने के लिए, चेंज करने के लिए यूज़ आ जाते हैं। और डिज़ाइन की में हमारे ऑपरेटर के नाम, फील्ड का नाम, डाटा का टाइप और ये सब डिस्क्रिप्शन टेबल्स में हमें दिख जाती हैं। तो इसमें हम स्विच करने के लिए अलग अलग व्यू को हम होम टैब के रिबन में जो होम टैब होता है उसमें से व्यू ऑप्शन को क्लिक करते हैं और फिर ड्रॉप डाउन लिस्ट में से हम अपनी पसंद का व्यू क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद हम डाटा शीट व्यू देखते हैं कि डाटा एंट्री कर किस तरह से करते हैं। तो डाटा शीट व्यू में हमें रिलेटेड फील्ड में वैल्यू टाइप करनी होती है और फिर नेक्स्ट फील्ड में जाने के लिए हम उसे वैल्यू मूव कर सकते हैं और अब इसकी वैल्यू टाइप कर सकते हैं, प्रेस करके टैब की कर सक टैब की को प्रेस कर सकते हैं। तो इससे हम लास्ट फील्ड पर पहुंच जाते हैं और हमारी जो इनिशियल लाइन है उससे हम मूव हो जाते हैं।
इसके बाद मैनिपुलेशन ऑफ डाटा। मैनिपुलेशन मतलब कोई डाटा जब हम चेंज करते हैं तो उसको हम मैनिपुलेशन बोलते हैं। दो तरीके होते हैं उसके लिए, एक न्यू रिकॉर्ड या रो ऐड करना और एक न्यू फील्ड या कॉलम ऐड करना। तो कर्सर को लास्ट वैल्यू पर रखते हैं फील्ड की और टैब बटन को क्लिक करेंगे तो हम एक नया रिकॉर्ड क्रिएट कर सकते हैं। और इसी तरह से कॉलम हेडर में इंसर्ट कॉलम को ऐड क्लिक करके हम नया कॉलम ऐड कर सकते हैं। अपडेट करने के लिए रिकॉर्ड को या मॉडिफाई करने के लिए हमें सिंपली उस सेल में क्लिक करना होता है जहां हम नई वैल्यू को ऐड करना चाहते हैं। उसके बाद डिलीट करने के लिए भी सेलेक्टेड रो को रो को सेलेक्ट करके हम उसमें से राइट क्लिक करके डिलीट का ऑप्शन करके यस कर सकते हैं। उससे हमारी जो रो या कॉलम जो हमने सेलेक्ट किया है वो हम डिलीट कर सकते हैं। इसके बाद हम रिलेशनशिप के बारे में पढ़ते हैं। डिफाइनिंग रिलेशनशिप इसलिए इंपॉर्टेंट होता है, इसमें बहुत सारे जो टेबल्स होते हैं वो दूसरे जो क्वेरीज, फॉर्म्स, रिपोर्ट्स आदि के लिए बनाए गए होते हैं, उन अलग-अलग बहुत सारी इंफॉर्मेशन को डिस्प्ले करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो रिलेशनशिप में हम की फील्ड्स के डाटा को में जो कंपेयर कर सकते हैं डाटा को, इसमें मेनली प्राइमरी कीज़ होती है एक टेबल की, जो कि हर एक रिकॉर्ड एक अलग होता है और इसमें कुछ दूसरी टेबल्स में फॉरेन कीज़ होती हैं। तो इसमें क्या होता है कि लोगों के एड्रेस, उनके लोगों की टेबल एड्रेस दो अलग-अलग टेबल्स होती हैं जिनको कि रिलेशनशिप के ऑप्शन से कनेक्ट किया जाता है। इसी तरह से जैसे स्टूडेंट्स का एनुअल रिजल्ट होता है और उसमें स्टूडेंट की टेबल अलग बनती है, रिजल्ट की टेबल अलग बनती है और उनको रोल नंबर फील्ड यानी उसकी से उसको कनेक्ट किया जाता है। तो रिलेशनशिप को क्रिएट करने के लिए कुछ स्टेप्स होते हैं। उसके लिए हमें पहले दो टेबल्स बनानी पड़ती हैं, एक में हम डाटा शीट व्यू और दूसरे में डाटाबेस टूल टैब जो रिबन में होता है उसको क्लिक किया जाता है और फिर रिलेशनशिप पर क्लिक करना पड़ता है रिलेशनशिप ग्रुप में से, उसमें फिर हम शो टेबल देख सकते हैं डायलॉग बॉक्स में। उसमें फिर हम अपनी टेबल को चूज़ करके ऐड बटन को क्लिक कर सकते हैं और फिर क्लोज बटन को क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद प्राइमरी टेबल में बहुत सारी प्राइमरी कीज़ को हम ड्रैग करके ड्रॉप करके दूसरी टेबल पर ले जा सकते हैं और इस तरह से डाटा डायलॉग बॉक्स में एडिट रिलेशनशिप को हम देख सकते हैं। और फिर क्रिएट बटन को क्लिक करके हमारी रिलेशनशिप क्रिएट हो जाती है और फिर उसके बाद हम फाइल को सेव कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि किस तरह से हम जो पहले से हमारी डाटाबेस फाइल सेव है Microsoft Access में उसको किस तरह खोलते हैं। तो उसके लिए हमें सबसे पहले फाइल में जाकर ओपन क्लिक करना है। तो हमारे उसके बाद हम अपने डाटाबेस में जो फाइल हमने सेव की है उसका नाम एंटर करके सर्च कर सकते हैं, तो हमारी फाइल खुल जाएगी उस।
तो बच्चों इस तरह से हमने इस चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें सीखी कि डाटाबेस क्या होता है। डाटाबेस एक डाटा का सेट होता है जो कि एक ऑर्गेनाइज तरीके से कंप्यूटर में सेव होता है और उसको हम अलग-अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं। रिलेशनल डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम कई सारे ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज डाटा का कलेक्शन होता है जो कि टेबल्स की फॉर्म में सेव होता है। डाटाबेस में टेबल डाटाबेस होता है जो कि एक्चुअल डाटा जिसमें रखा जाता है। M S Access R D B M S package है जो कि एम एस ऑफिस का पार्ट है। टेबल स्ट्रक्चर में एक तरह का टेबल का इंडिकेशन होता है जिसमें डाटा बनाया जाता है। प्राइमरी की को टेबल को दूसरी टेबल्स के की से रिलेट करने के लिए यूज़ किया जाता है। और मैनिपुलेशन मतलब डाटा को चेंज करना या मॉडिफाई करना किसी यूज़ के लिए। और रिलेशनशिप एक क्लबिंग इंफॉर्मेशन होती है जो कि बहुत सारी टेबल्स को अलग-अलग पर्पज़ से क्वेरीज, फॉर्म्स, रिपोर्ट्स आदि बनाने के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो ये था बच्चों Microsoft Access 2010 के बारे में। I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.